एक बार की बात है, एक गरीब व्यक्ति था, उसके साथ उसके पत्नी और दो छोटे छोटे बच्चे थे। उसका अपने परिवार का पालन पोषण करना बहुत कठिन हो गया था। उस व्यक्ति का दिमाग काम नहीं करता था और मन भी अशांत रहने लगा। तभी उसने अपना घर छोड़ने का फैसला लिया। एक रात जब उसकी पत्नी और दोनों बच्चे सो रहे थे तो वो चुपचाप घर छोड़कर चला गया। रात को चलते चलते भगवान बुद्ध को अपने शिष्यों के साथ बैठे हुए देखा। उसी वक्त उस व्यक्ति ने निर्णय लिया कि वह अब संन्यासी बन जाएगा और भगवान बुद्ध का शिष्य बनकर यहीं रहेगा। उसके बाद वह भगवान बुद्ध के चरणों में जाकर गिर गया और उनसे विनती करने लगा कि वो उसे अपना शिष्य बना ले। भगवान बुद्ध ने उसे अपना शिष्य बना लिया। भगवान बुद्ध अपने शिष्यों के साथ आगे बढ़ते हैं। रास्ते में चलते चलते भगवान बुद्ध को प्यास लगी। उन्होंने अपने नए शिष्य से कहा, यहीं पास में एक तालाब है, तुम जाकर वहां से पानी लेकर आओ। भगवान बुद्ध का आदेश मानकर वह व्यक्ति पानी लेने चला गया, लेकिन जब वह तालाब के पास पहुंचा तो उसने देखा कि कुछ जंगली जानवर तालाब में उधम मचा रहे हैं। जैसे ही वह तालाब के पास जाता है, सारे जानवर भाग जाते हैं, परंतु तालाब में धूल मिट्टी और गंदा पानी रहता है। उसने सोचा, इतना गंदा पानी भगवान बुद्ध कैसे पिएंगे। फिर वह व्यक्ति बिना पानी लिए ही वापस लौट आता है और वापस आकर भगवान बुद्ध से कहता है, भगवान उस तालाब में तो बहुत ज्यादा गंदा पानी है, वो पीने लायक नहीं है। अपने शिष्य की बात पर भगवान बुद्ध थोड़ी देर चुप रहे और फिर कहा, वापस जाकर उसी तालाब से पानी लेकर आओ। भगवान बुद्ध की बात मानकर वह व्यक्ति वापस तालाब की ओर चल पड़ा, लेकिन वह मन ही मन सोचता रहा कि भगवान इतने गंदे पानी को कैसे पिएंगे। लेकिन जब वह तालाब के पास पहुंचा तो वह देखकर चौंक गया कि तालाब का पानी तो बिल्कुल साफ है। उसने पानी लिया और भगवान बुद्ध के पास जाकर पूछा, भगवान थोड़ी देर में तालाब का इतना मैला पानी साफ और स्वच्छ कैसे हो गया? फिर भगवान बुद्ध ने उसे समझाते हुए कहा, जब जानवर उधम मचा रहे थे तब तालाब का कीचड़ उभर आया, लेकिन कुछ देर शांत रहने पर कीचड़ फिर से नीचे बैठ गया और पानी पहले जैसा स्वच्छ और साफ हो गया। ठीक इसी तरह से हमारे मन की स्थिति भी ऐसी ही है। जीवन की कठिनाइयाँ और भागदौड़ हमारे मन में उथल पुथल मचा देती है, जिसके कारण हम बिना सोचे समझे गलत फैसला ले लेते हैं। लेकिन कोई भी फैसला लेने से पहले हम चित्त को शांत रखें और धैर्यपूर्वक सोचें। धैर्यपूर्वक सोचने से हमारे मन के उथल पुथल भी शांत हो जाएगी और तब हम जो भी फैसला लेते हैं वो हमेशा सही होता है। और जब वह शांति से बैठकर सोचता है तो उसे समझ आ जाता है कि उसने अपना घर छोड़ने का निर्णय गलत लिया। के बाद वह भगवान बुद्ध से आज्ञा लेकर अपने घर फिर से चला जाता है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि शांत चित्त से हम किसी भी परिस्थिति का समाधान निकाल सकते हैं। इसलिए जब भी कोई समस्या आए तो शांत होकर उसका समाधान खोजने का प्रयास करें। और ऐसे ही भगवान बुद्ध की कहानियां सुनने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें। धन्यवाद।